सो हेलो दोस्तों, finally Honda company Indian two wheeler market में अपनी S P one twenty five new model को लॉन्च करने वाला है। होंडा ने S P one twenty five existing model में अपडेट देने बिल्कुल बंद कर दिए हैं। सिर्फ अभी जो रिसेंटली होंडा ने S P one twenty five launch किया उसमें सिर्फ न्यू कलर को एड ऑन किया गया है। तो मेन रीज़न होंडा जल्द एस पी वन ट्वेंटी फाइव को डिसकंटिन्यू करके new S P one twenty five pro new model को लॉन्च करेगा। Honda S P one twenty five को लॉन्च हुए अब फाइव ईयर्स हो चुके हैं। तो होंडा अपनी किसी भी बाइक को पाँच साल से ज़्यादा डिसकंटिन्यू करके न्यू मॉडल को लॉन्च करता है एंड ये बाइक टोटली न्यू होता है। जैसे इसमें आपको जो एग्जांपल देखने को मिलेगा, रिसेंटली जो बाइक डिसकंटिन्यू या फिर न्यू लॉन्च हुए थे वो है Honda C B R one fifty R and C B R two fifty R, Honda X Blade, Honda Hornet C B one sixty R. ये बाइक डिसकंटिन्यू करे गए थे, लेकिन होंडा अपने बाइक में अपडेट देता भी है, लेकिन इन बाइक की जो लुक है वो टोटली चेंज हो जाती है। तो क्या Honda S P one twenty five existing model को परमानेंटली डिसकंटिन्यू कर देगा? तो Honda S P one twenty five को डिसकंटिन्यू तो बिल्कुल नहीं करेगा, लेकिन इसमें आपको न्यू वर्जन देखने को मिलेगा। S P one twenty five pro new model का लॉन्च आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा इंडिया में। Already T V S Raider one twenty five काफ़ी पॉपुलर बाइक है एंड इस बाइक के सेल नंबर भी काफ़ी ज़्यादा है। तो बात करते हैं new Honda S P one twenty five pro के प्राइसिंग के बारे, इसका आखिर प्राइस कितना रहेगा, चेंजेस इस बाइक में आपको क्या कुछ मिलेंगे एंड इसका लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा। डेली अपकमिंग बाइक्स के अपडेट के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। चलिए शुरू करते हैं आज के रिव्यू को। क्या Honda S P one twenty five pro T V S Raider को टक्कर दे पाएगा? सो, बात करते हैं new Honda S P one twenty five pro के लुक्स के बारे में। Looks new S P one twenty five की काफ़ी शानदार होगी न्यू लुक में। फ्रंट में आपको all new L E D headlight setup मिलेगा। फ्यूल टैंक में आपको अप साइड एक्सटेंशंस भी मिलेंगे, जिससे इस बाइक की लुक भी काफ़ी स्पोर्टी होगी। इंडिकेटर्स एलईडी में मिलेंगे, सीट स्प्लिट होगी, मीटर कंसोल सेम होगा, लेकिन अब इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी ऑफर करी जाएगी। फ्रंट एंड रेयर में सिंगल डिस्क ब्रेक होगी, रेयर टेल सेक्शन भी रीडिज़ाइन होगा। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा। फीचर्स इसमें एडवांस मिलेंगे, Bluetooth connectivity, single channel ABS, slipper and assist clutch and alloy wheel. Wheels इसमें 18 इंचेस के मिलेंगे। Engine new S P one twenty five pro में मिलेगा one twenty four point seven C C single cylinder four stroke engine, जो कि ओवरऑल पावर जनरेट कर देगा 11 एच पी तक। तो पावर इसमें आपको ज़्यादा मिलेगी एंड टॉर्क इस बाइक में आपको सेम मिलेगी 10.9 newton metre of torque. Overall weight इस बाइक का होगा सिर्फ 118 के जी एंड फ्यूल टैंक की कैपेसिटी रहेगी 11 लीटर तक। ओवरऑल इस बाइक में आपको माइलेज मिल जाएगी 60 किलोमीटर पर लीटर तक एंड टॉप स्पीड ये बाइक जनरेट कर देगा 110 किलोमीटर पर आवर तक।
Upcoming Honda S P one twenty five Pro में आपको अपडेटेड सस्पेंशन मिलेगा। फ्रंट में आपको सेम टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलेगा, लेकिन रेयर सस्पेंशन होगा अपग्रेडेड, जो कि अब मिलेगा मोनोशॉक। जो एग्जिस्टिंग S P one twenty five है उसमें आपको रेयर सस्पेंशन अभी मिलता है ड्यूल शॉक ऑब्जर्वर, लेकिन new S P one twenty five Pro में आपको रेयर सस्पेंशन मिलेगा monoshock. Honda S P one twenty five Pro का प्राइस रहेगा अप्रॉक्सीमेट वन लाख रुपीज़ तक, तो आपको new S P one twenty five के लिए टेन थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा देने होंगे, लेकिन इसमें आपको न्यू लुक के साथ काफ़ी सारे न्यू फीचर्स भी मिलेंगे। तो ये bike total value for money होगा एंड इसका लॉन्च आपको देखने को मिलेगा नवंबर फर्स्ट वीक में, क्योंकि आप में से काफ़ी भाई लोग इस बाइक की लॉन्च की वेट कर रहे हैं एंड अब बहुत ही जल्द होंडा इस बाइक को इंडियन मार्केट में उतारने वाला है and new S P one twenty five Pro टक्कर देगा T V S Raider one twenty five को। सो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप में से कौन-कौन इस बाइक की लॉन्च की वेट कर रहे हैं कब से। सो होप करता हूं आज की वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है किसी भी बाइक के रिलेटेड, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिल जाएगा। एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो।